आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। साथियों, एक और महत्वपूर्ण औषधीय पौधे की चर्चा करेंगे। Gomphrena celosioides amaranthaceae कुल का प्लांट है और गमले में आसानी से लग जाता है। ये भी महान औषधि है किडनी रिलेटेड डिसऑर्डर्स की। किडनीज के फिल्ट्रेशन को बढ़ाने का कार्य करता है, डायूरेटिक होता है, मूत्रल का ये कार्य करता है, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है और Blood_Pressure को शूट नहीं करने देता है, सडनली बढ़ने नहीं देता है। ऐसा मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स के कारण भी हो जाता है और ब्लड में सोडियम का लेवल जब बढ़ जाता है तो Blood_Pressure शूट करने की संभावना ज़्यादा होती है। तो साथियों, ये डायूरेटिक है, पेशाब के माध्यम से शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है, किडनीज़ का शोधन करता है, किडनीज़ के डिसऑर्डर्स को ठीक करता है, फिल्ट्रेशन रेट को बढ़ाता है और साथ ही साथ मित्रों क्या करता है, Natriuretic इफेक्ट इसका होता है। फिल्ट्रेशन के माध्यम से एक्सेस सोडियम को शरीर के बाहर निकालता है और जब एक्सेस सोडियम शरीर के बाहर निकल जाता है तो फ्लूइड रिटेंशन नहीं हो पाता है, कहीं स्वेलिंग है वो भी उतर जाती है और Blood_Pressure भी नहीं बढ़ पाता है। तो मैं कहूँ Hypertension का सिस्टमेटिकली cure करने का माध्यम है, एक्सेस सोडियम को शरीर से बाहर निकालने का ये कार्य करता है। साथियों, इसका काढ़ा बनाकर अगर आप सेवन करते हैं, आप इसको क्या कर सकते हैं, इस मौसम में आप इसको सुखाकर पाउडर बनाकर रख लीजिए, कांच के कंटेनर में उत्तम रहता है। आप इसको अगले छः महीने तक इस्तेमाल में ला सकते हैं। पाँच ग्राम काढ़े का आप सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि सभी प्रकार के पित्तजनित रोगों को ठीक करने का एक कार्य करता है, शरीर के हॉर्मोन्स को रेगुलेट करता है। साथ ही साथ ये जो काढ़ा आप पिएंगे ये Diabetes को भी ठीक करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, Lipid_Profile को चेक करने का ये शरीर में कार्य करता है, किडनीज के अच्छे फिल्ट्रेशन को बढ़ाता है और इसका आप पेस्ट बनाकर लगा देते हैं तो घाव को भरने का भी ये कार्य करता है। साथियों, ना भरने वाले घाव भी अगर हो गए हों, नासूर हो गया हो या गैंग्रीन हो गया हो, उस सब में भी इसका पेस्ट बनाकर आप लगा सकते हैं। साथ ही साथ आप इसका काढ़ा पीते रहिए, आप देखेंगे कि सहजता से ना भरने वाले घाव भी ठीक हो जाते हैं। कहीं फोड़ा फुंसी हो गया हो तो भी आप इसके पत्थर का पेस्ट बनाकर बांध सकते हैं। पस को निकालकर फोड़े को आसानी से बैठा देता है। सभी प्रकार की स्किन की समस्याएं ठीक हो जाती हैं। रेडनेस, ईचिंग या प्रुराइटिस की समस्या हो वो भी इसके पेस्ट से ठीक हो जाती है। मित्रों, अगर बालों की समस्या हो गई है, ग्रे हेयर्स हो गए हैं, स्प्लिट एंड्स हो गए हैं, दो मुँहे बाल हो गए हैं या बाल झड़ने की समस्या है तो आप इसका काढ़ा बनाइए और अपने बालों को उससे धो लीजिए। तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे अच्छे बालों के roots को स्ट्रेंथ करेगा, हेयर फॉल की समस्या को ठीक करेगा, हेयर स्कैल्प को साफ रखते हुए बालों को मजबूती देने का कार्य करता है, हेयर फॉल से बचाता है। और जब बालों को अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है तो स्प्लिट एंड्स की समस्या भी दूर हो जाती है। मैं कहूँ नेचुरल हेयर कंडीशनर का ये कार्य करता है। साथियों, इसको डिकॉक्शन के माध्यम से अगर आप पीते हैं तो लीवर के प्रॉब्लम्स को भी ठीक करता है, हेपेटाइटिस की समस्या को भी ठीक करता है। स्प्लीन अगर बढ़ गया हो, जिसको हम स्प्लीनोमेगैली भी कहते हैं, उसमें भी इसकी अच्छी गुणवत्ता, इसकी उपयोगिता, इसकी एफिशिएंसी, इसकी पोटेंसी देखी गई है। सभी प्रकार से सेफ़ है। ध्यान ये रखना है, बहुत ज़्यादा में लंबे समय तक अगर आप लेते हैं तो abortifacient ये हो सकता है, अबॉर्शन कॉज कर सकता है। मसल रिलैक्सेंट एक्टिविटीज़ इसकी होती हैं, इस बात का आप ध्यान रखिए। बाकी लीवर और किडनी और स्प्लीन तीनों की बहुत अच्छी रेमेडी है। अच्छी स्किन केयर के लिए, अच्छे बालों के लिए, ब्यूटिफिकेशन के लिए, एंटी रिंकल एक्टिविटी के लिए, त्वचा की रिंकल्स को दूर करने के लिए वास्ट एप्लीकेशन इस प्लांट का है। टॉक्सिन्स को रिमूव करते हुए, इम्यूनिटी को बढ़ाते हुए नेचुरल इम्यूनोमॉड्यूलेटर का भी कार्य करता है और शोधन का भी कार्य करता है। ये जो जानकारी आपको मिली है, आप इसको साझा कीजिए, अन्य लोगों तक पहुंचाइए ताकि वो भी इस जानकारी से लाभान्वित हो सकें। अच्छी मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह फिर साढ़े छः बजे मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।